और मैं हूं सत्येंद्र चौहान, मेरे सहयोगी मनोज सांगवान भी मेरे साथ मौजूद हैं और आज हम एक ऐसी शख्सियत से आपको मिलवा रहे हैं जिनके बारे में देश और दुनिया के लोग ना सिर्फ जानना चाहते हैं बल्कि उनको सुनना भी चाहते हैं। हमारे साथ इस समय मौजूद हैं Honeypreet Insan. हनीप्रीत जी, सबसे पहले आप ही बताइए कि ये जो पूरा मसला हुआ है, पूरा मामला है, इस पर आप क्या कहना चाहेंगे?
मैं सबसे पहले ये कहना चाहूँगी कि जो आपने हनीप्रीत को देखा है वो हनीप्रीत ऐसी नहीं है। हनीप्रीत को एक इस तरह से प्रेजेंट किया है कि भी वो मुझे खुद को भी डर लगने लग गया उससे। मैं इतने डर के साथ आगे बढ़ी हूँ आज कि मैं इस टाइम एक, एक मेरी मेंटल स्थिति को मैं बयान नहीं कर सकती कि मैं, मैं क्या हूँ। मेरे को जो एक देशद्रोही का जो डाला है वो बिल्कुल ही, जब आप देखेंगे कि आपने पूरी सिचुएशन की तरफ आप ध्यान दें कि मैं पहले अपने पापा के साथ एक बेटी कोर्ट में जाती है, कोर्ट में जा रही है, अब इतनी सिक्योरिटी होगी तो वो कोर्ट में कैसे एंटर, बिना आपने उसके परमिशन मिली होगी तभी वो एंटर करी होगी, कोर्ट की परमिशन मिली होगी तो ही वो अपने, मैं अपने पापा के साथ जब वो गिल्ट का हुआ उसके बाद मैं अपने पापा के साथ, कोर्ट ने मुझे परमिशन दी, मैं पापा के साथ बैठ के उनके परमिशन के,
बिल्कुल बिल्कुल। देखिए, यहाँ पर यह कहा जा रहा है कि जो साजिश थी, जो दंगे भड़के जैसे सजा सुनाई गई, तो उसमें आपका नाम लिया जा रहा है कि भाई आप लोगों ने भड़काए, ऐसा था कुछ?
मैं यही बता रही हूँ आपको, आप, आप सब जो दिमाग जिसने सोच के देखिए कि भी अगर एक लड़की है, एक लड़की इतनी फोर्स, वो बिना परमिशन के साथ चली जाएगी। परमिशन मिली मुझे, मैं तब साथ बैठ के गई हूँ, उन्हीं की सरकारी गाड़ी में बैठ के गई हूँ। उन्होंने मुझे पापा के लिए जो भी सिक्योरिटी रीजंस के कारण उन्होंने चौपर कर रखा था, तो उनको हमें तो पता भी नहीं था, तो उन्होंने ही वहाँ बिठाया, वहाँ साथ गई, वहाँ जाके मुझे उन्होंने कह दिया कि यहाँ तो आप गलत आए हो, तो मैं तो गलत नहीं गई ना, मुझे आपने भेजा या आपने परमिशन दी तब मैं वहाँ गई। सारे आपने, अब आपके आ, सारे ये वीडियोज़ हैं आपके पास, टीवी पे ये क्लिप्स आ रहे हैं, आप सबने देखा है, मुझे सारा ट्रैवल होते देखा है। मैं उसमें कहाँ प्रेजेंट थी दंगे फंसाने में, जब हमें पता ही नहीं जो लोग वहाँ जो ये हुआ, ये श्रद्धालु आए हुए थे, जो शरारती तत्वों ने ये काम कर दिया, उनको तो चेक कर करके भेजा है सब पुलिस ने। अगर अगर उनकी चेकिंग की है, उनको अगर भेजा है अंदर, वहाँ पे चेकिंग होके गई है अंदर।
इस इस पूरे मामले में ना ऐसा कर दिया कि हनीप्रीत एक बहुत बड़ी विलेन है, बहुत बड़ी खलनायक है, बहुत बड़ी साजिश रची, तो आप क्या कहना चाहती हैं कि आप बेगुनाह हैं?
मैं बिल्कुल, आप, आप पूरी आपने सिचुएशन खुद देखी है। मैं, मैं कहाँ, मैं कहाँ गुनहगार हूँ? मैं एक बेटी का फर्ज अदा किया मैंने अपनी, कि मैं अपने बाप के साथ गई अंदर। हर बेटी जाती है, हर परिवार जाता है अपने बाप के साथ अंदर, वहाँ गई। मेरे को कहाँ आपने बोलते देखा है, मेरे को कहाँ आपने कहा है कि भी दंगे फंस, कहाँ आपने मेरी कहीं कहीं आपने सुनी है कि मैं हाँ बोल रही हूँ, कहीं आपने कुछ सुना हो या कुछ आपको मिला हो। मैं तो वहाँ चुपचाप अपने, मेरे को तो वहाँ पे हमें कुछ क्या सूझेगा जिसके बाप को गिल्ट करा। हम तो अपने खुशी खुशी गए थे कि भी हाँ भी सुबह जाएंगे और शाम तक अपने बाप को वापस आ जाएंगे खुशी। वहाँ पे जाते ही जब ये पता चला कि हमारे उल्टा आ गया, तो वहाँ तो दिमाग ही काम नहीं होता, डिप्रेशन में।
बिल्कुल बिल्कुल। अच्छा, एक चीज और बताइए हनीप्रीत, इस पूरे मामले में जो सबसे बड़ा सवाल या निशान लग रहा है वो आपके और जो गुरुजी हैं राम रहीम, उनके रिश्तों को लेकर क्यों बार बार ये कहा जा रहा है कि भाई गलत संबंध है, इस तरह के संबंध हैं?
मुझे समझ नहीं आता ये, मतलब एक बाप बेटी के रिश्ते को उछालने की इतनी, इतने पवित्र रिश्ता होता है। मुझे बताइए, एक बाप बेटी का रिश्ता इतना पवित्र रिश्ता होता है, उसको उछाला इतनी बुरी तरह से। मैं हमारा इतनी, मेरा मेन डर का कारण ये था कि भी इन्होंने एक हनीप्रीत को क्या प्रेजेंट किया, एक बाप बेटे के रिश्ते का इतना तार तार किया। मैं पूछना चाहूंगी एक बाप को कि क्या वो अपनी बेटी के सिर पे हाथ नहीं रखता? मैं पूछना चाहूंगी उस बेटी से, क्या बेटी अपने बाप से लाड नहीं? इन्होंने ऐसी क्या चीज देख ली, इनको क्या सा ऐसा सबूत मिला है जो इन्होंने मेरे पे ये इल्जाम लगाया?
ये ये इल्जाम दरअसल आपके डेरे के कुछ लोग और खासकर जो विश्वास गुप्ता, विश्वास गुप्ता ने भी ये बात आकर बोला।
मैं, मैं कहती हूँ जो डेरे के खास लोग हैं वो खास हैं, खास हैं, क्या उनको कोई जानता है? वो, वो कौन है? वो कोई भी नहीं है। विश्वास गुप्ता की बात करते हैं, वो मैं उस टॉपिक पे मैं बात ही नहीं करना चाहती।
अच्छा हनीप्रीत, एक चीज बताइए, आप कह रही हैं कि भी बेगुनाह है और ये चीज सबको पता है कि जब ये दंगे भड़के उस समय आप अदालत में मौजूद थी, लेकिन सवाल ये खड़ा हो रहा है कि आप पुलिस के सामने क्यों नहीं पेश होते? पुलिस कह रही है कि भाई आइए आप सरेंडर करिए।
आप मेरी कंडीशन समझिए ना, मैं इतनी, मैं एक तो मैं, जिसके आप मेरा मतलब जिस, जिसने जो अपने बाप के साथ देशभक्ति की मूवीज बनाती थी लड़की है, जिस बाप ने उनको उसको ये कूट कूट के भर दिया था कि भी जिएंगे मरेंगे मर मिटेंगे देश के लिए, उसके वो एक तो बाप को अंदर चले गए जो सोच भी नहीं सकते थे। उसके बाद एक जो खून का कहते, उसके बाद उसी, उसी लड़की पे आ रहा देशद्रोही का आ गया। तो हम, मैं तो डिप्रेशन में ही चली गई थी कि भी जो कानूनी कर, करा, हमें पता भी नहीं था कि कानून की प्रक्रिया क्या होती है, कैसे हमने क्या करना है। जैसे मुझे मिला और जैसे मुझे समझ आई, जैसे मुझे किसी ने गाइड किया, क्योंकि सारे चीज़ तो हमारे लिए, जब पापा चले गए तो हमारे लिए सब कुछ खत्म हो गया था। उसके बाद जैसे हमें किसी ने गाइड किया, मैं आगे आई, मैं दिल्ली गई, जैसे जैसे समझ आई, और जैसे अब मैं अब आगे जाके अपना अब फिर जाऊंगी और हरियाणा पंजाब में कहा है तो अपना वहाँ पे भी जाऊंगी, हरियाणा पंजाब हाई कोर्ट में भी जाऊंगी और अपना वो करूंगी, पीछे नहीं हटी।
हरियाणा पंजाब हाई कोर्ट।
लेकिन जितना कुछ मेंटल स्थिति संभलने में भी तो टाइम लगा कि भी ये हो क्या गया, छुपी नहीं थी। लेकिन जब बेगुनाह को एकदम जो जिसने कभी कीड़ी भी ना मारी हो उसके ऊपर देशद्रोही का आ गया, वो, वो संभलना मेरे लिए बहुत मुश्किल से था।
एक अभी आपने फिल्मों की बात करी, मूवीज की, इसको भी कहा जा रहा है कि आप जो है गुरुजी को फिल्मों में आप लेकर आई और आपने ही बॉम्बे में स्टूडियो खुलवाए और आपकी इच्छा थी कि भाई आप बॉलीवुड में जाना चाहती थी।
नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं था। जिन्होंने काफ़ी अगर जो इंटरव्यूज़ जिन्होंने ली हैं, मेरे पीछे इंटरव्यूज़ भी देखे होंगे, उनको भी पता है कि मैं तो इस लाइन में आना ही नहीं चाहती थी। मैं तो जब मेरा जब इस इसमें आया तो मैं हमेशा ही कहती थी कि मुझे बैक कैमरा मुझे पसंद है, अगर मुझे करना है तो मुझे बाद में मुझे शौक हुआ कि भी डायरेक्टर बनूं मैं, तो मैं एज अ डायरेक्टर ही मुझे था। मूवीज़ का तो मुझे शौक ही नहीं था एज अ हीरोइन आने का या ऐसा, सारी चीज़ें मुझे समझ ही नहीं आई। ये कहते हैं ना कि पंख की डार बनती है, ये तो पंख भी नहीं है, ये बनाया किसने, क्या किया, ये कुछ समझ ही नहीं आया।
अच्छा, डेरे में जो एक्टिविटीज हैं उनको लेकर बहुत सारे सवाल हैं, बहुत सारे इस तरह की बातें हैं।
मुझे ये बताइए, नरकंकाल मिले? बातें तो बहुत उछल रही हैं, क्या मिले नरकंकाल? जो पापा जी की जो भलाई वाले मानवता भलाई के कार्य तो किसी ने नहीं वो दिखाए, नरकंकाल मिले? जो शोषण किया, जो दो लड़कियां वो मिली, कह रही हैं जो आपके जो मेरे पापा बेगुनाह हैं और आने वाले टाइम में देखना वो सामने आएगा, जो उन पे हुआ है, हम आगे जाएंगे, आगे हम करेंगे, आगे का करेंगे और उस पर मेरे पापा बेगुनाह आएंगे। जो दो लड़कियां जो सामने आई नहीं, जो हजारों लड़कियां उनकी सुनवाई नहीं होगी बिना चिट्ठी जो एक मिली है, चिट्ठी के बुनियाद पे भी कभी ऐसा कुछ होता है?
तो अब आप इसको कानूनी लड़ाई किस तरीके से लड़ेंगी? क्योंकि आप
न्याय पे पूरा भरोसा था। देखो पूरा अगर भरोसा था तो ही हम कोर्ट में आए। कोई ऐसे अगर होती बात तो, तो पापा ने पहले ही कोर्ट में उनका पूरा था यकीन है हमें न्याय, न्याय जरूर मिलेगा, और मुझे भी पूरा यकीन है कि भी मैं अपने इस मौलिक अधिकारों का करके और मुझे न्याय जरूर मिलेगा।
अच्छा, एक ये चीज़ कहा जा रहा है कि भाई जब आप रोहतक से निकले तो इतने दिन तक आप कहाँ रहे,
मैं पहले बात जैसे
आपको समझ नहीं आ रहा था,
समझ नहीं आ रहा था मुझे। मैं फिर एक जहाँ पे भी रही, फिर उसके बाद मैंने कोशिश करके फिर मैं दिल्ली गई। दिल्ली करने के बाद अब मैं हरियाणा पंजाब कोर्ट में जाऊंगी।
तो अब आप सरेंडर करेंगे कोर्ट में,
मैं अभी हाँ, कानूनी सलाह लूँगी।
कानूनी सलाह लेंगे? तो Honeypreet Insan हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत सारे बातों पर, पहलुओं पर इनसे बातें हुई हैं, बहुत सारी बातें इन्होंने बताई हैं, फिल्मों की बात इन्होंने बताई है और कहा कि जो रिश्ते पर सवाल उठाए जा रहे हैं वो एक बाप और बेटी का रिश्ता है और अ, इसके अलावा अगर आप कुछ कहना चाहें, बहुत सारे लोग आपके,
सारों को ये कहना चाहती हूँ कि भी मैं निर्दोष हूँ, मेरे पापा निर्दोष हैं। एक दिन जरूर ये सामने आएगा। मेरा और मेरे पापा का रिश्ता बिल्कुल बाप बेटी पाक रिश्ता है। वो एक बाप से मैं पूछना चाहूंगी और एक बेटी अपने दिल पे रख के बता दे उनका रिश्ता क्या है। मैं सबको ये कहना चाहूंगी कि भी जितने भी समाज वाले जो भी ये जो ये फैलाई जा रही बातें उन पे यकीन ना करें।
तो Honeypreet Insan कह रही हैं कि इनके संबंधों पर जो सवाल, फिलहाल हनीप्रीत हमारे साथ मौजूद हैं और हम आपको बताना चाहेंगे कि हनीप्रीत जो है एक अलग तरह की परिस्थितियों में थी, क्योंकि लगी हुई से बात की है, कह रही हैं आज तक।